राधे राधे। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। भगवान श्री गणेश की जय हो। आज मैं आप लोगों को भगवान श्री गणेश की वैशाख कृष्ण पक्ष संकष्टी गणेश चतुर्थी व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। जो कोई भी भक्ति पूर्वक भगवान श्री गणेश की इस कथा को सुनता है अथवा पढ़ता है, भगवान श्री गणेश की कृपा सदा सर्वदा उस भक्त पर बनी रहती है। भगवान श्री गणेश अपने भक्तों पर सदा प्रसन्न रहते हैं। सबसे पहले भगवान गणेश की स्तुति करते हैं, भगवान श्री गणेश की प्रार्थना करते हैं। हे गणपति भगवान श्री गणेश, हम सदैव ऐसी वाणी सुने जो हमें सुख दे तथा बुराइयों से दूर रखे। हमारा जीवन भले कामों में लगाएं। हम सदैव पूजा अर्चना में लगे रहें तथा बुरी बातों और बुरी संगत की ओर ले जाने वाली बातों से सदा दूर रहें। हम सदा ही स्वस्थ रहें, जिससे हम भगवान के श्री चरणों में अपना जीवन अर्पित कर सकें। हमारा मन भोग विलासिता को छोड़कर भगवान की सेवा शुश्रूषा में लगी रहे, जिससे हम हमेशा अच्छे कार्य करते रहें, उन्नति को प्राप्त करते रहें। हमारे जीवन के सारे दुख और समस्या का समाधान हो जाए। हे प्रभु, आपकी कृपा से ऐसा संभव है। हे प्रभु, आप हमारी प्रार्थना स्वीकार करें, हम पर प्रसन्न हो, हम पर अपनी कृपा सदा सर्वदा बनाए रखें। देवों के देव राजा इंद्र हमेशा सब जगह विराजमान हैं। उनकी कीर्ति चारों तरफ फैली हुई है और बुद्धि के स्वामी भगवान श्री बृहस्पति जी ये समस्त देवताओं की छिपी हुई शक्तियां हैं। इनसे सभी मनुष्यों का हित होता है। ईश्वर की कृपा से बुद्धि और शक्ति दोनों की ही प्राप्ति होती है। हे भगवान श्री गणेश, आप अपनी कृपा सदा सर्वदा बनाए रखें। आइए सुनते हैं भगवान श्री गणेश की कथा। धर्म केतु नामक ब्राह्मण की कथा। वैशाख माह के कृष्ण पक्ष की जो संकटा नामक चतुर्थी कही गई है, उसमें माँ पार्वती ने बताया है कि किस तरीके से और कौन से दिन गणेश जी की पूजा अर्चना करनी चाहिए तथा किस प्रकार का भोजन ग्रहण करना चाहिए। गणेश जी ने उत्तर देते हुए कहा, हे माते, वैशाख माह में कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को यह व्रत करना चाहिए उस दिन वक्रतुंड नाम के गणपति जी की आराधना करके कमल गट्टे के हलवे का भोजन करना चाहिए। राजा युधिष्ठिर ने द्वापर युग में इस प्रश्न को पूछा और जो कुछ भगवान श्री कृष्ण ने कहा था उसका वृतांत मैं आपको बताता हूँ, आप ध्यान पूर्वक सुने। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, प्राचीन काल के समय में रंतिदेव नाम के एक प्रतापी राजा हुए। जैसे अग्नि तिनके के समूह को भस्म कर देती है, वैसे ही अपने शत्रुओं को नष्ट कर देते थे। ऐसे वे राजा थे। यम, कुबेर, इंद्र सभी देवता उनके मित्र थे। धूमकेतु नाम का एक श्रेष्ठ ब्राह्मण उनके राज्य में ही निवास करता था। उसकी सुशीला और चंचला नाम की दो स्त्रियां थीं। सुशीला सदैव कोई न कोई व्रत करती रहती थी, अतः उसका शरीर दुर्बल हो गया। इसके विपरीत चंचला कभी भी कोई उपवास नहीं करती थी। वह सदा ही पेट भरकर भोजन करती थी। कुछ समय के बाद सुशीला के यहाँ सुंदर लक्षणों वाली एक कन्या का जन्म हुआ और चंचला को एक पुत्र की प्राप्ति हुई। इस बात को लेकर चंचला सुशीला को ताना मारकर बोली, अरे सुशीला, तूने इतने उपवास करके अपने शरीर को दुबला पतला बना दिया, फिर भी तूने एक दुर्बल कन्या को जन्म दिया। मेरी तरफ देखो, मैंने कभी कोई व्रत नहीं किया, फिर भी मैंने कैसे एक हृष्ट पुष्ट बालक को जन्म दिया। अपनी सौत का यह व्यंग्य सुशीला के हृदय को पीड़ा देने लगा। वह विधिवत भगवान श्री गणेश जी की पूजा करने लगी। संकट नाशक गणेश चतुर्थी को जब सुशीला ने भक्ति भाव से व्रत किया, तब रात को वरदायक गणपति जी ने दर्शन दिए और बोले, हे सुशीले, तेरे भक्ति भाव से मैं अत्यंत प्रसन्न हूँ। मैं तुम्हें यह वर देता हूँ कि तेरी कन्या के मुख से निरंतर मोती व मूंगा गिरते रहेंगे, इससे तुम सदा खुश रहोगी। इसके अतिरिक्त तुम्हारे एक शास्त्र का जानने वाला पुत्र भी होगा। ऐसा कहकर भगवान श्री गणेश अदृश्य हो गए। कुछ दिनों के बाद सुशीला के यहाँ एक पुत्र ने जन्म लिया। तदंतर धर्मकेतु का स्वर्गवास हो गया। उसकी मृत्यु के बाद चंचला सारा धन लेकर अन्य घर में रहने लगी। सुशीला पति के ही घर में रहती हुई अपने पुत्र व पुत्री का लालन पालन करने लगी। उसकी कन्या के मुख से मूंगा मोती गिरने के कारण सुशीला के पास थोड़े ही समय में काफी धन इकट्ठा हो गया। चंचला इस कारण उससे जलने लगी।
एक दिन चंचला ने हत्या करने के इरादे से सुशीला की पुत्री को कुएं के अंदर फेंक दिया। उस कुएं में भगवान श्री गणेश जी ने उसके जीवन की रक्षा की तथा बालिका राजी खुशी अपनी माता के पास वापस लौट आई। यह देख करके चंचला को बड़ा ही आश्चर्य हुआ और उसे मन में क्रोध भी आया। वह सोचने लगी कि ईश्वर जिसकी रक्षा करते हैं उसे कोई भी नहीं मार सकता है। सुशीला को अति प्रसन्नता हुई जब उसने अपनी पुत्री को पुनः प्राप्त कर लिया। अपनी पुत्री को सीने से लगाकर वह कहने लगी, भगवान गणपति जी ने तुझे दोबारा जीवन दान दिया है। जिनका कोई नहीं होता उनके स्वामी श्री गणेश जी हैं। चंचला ने आकर उसके पैरों में अपना सिर झुका दिया। चंचला को इस प्रकार देखकर सुशीला को बड़ा ही आश्चर्य हुआ। चंचला ने हाथ जोड़कर कहा कि हे बहन, हे सुशीले, मैं बहुत पापिन एवं नीच हूँ। आप तो दया करने वाली दयावान हैं। आपने दोनों कुलों का भला किया है। आप मेरी गलतियों को क्षमा करें। जिसके भगवान रक्षक हैं उसका कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता है। जो मनुष्य साधुओं एवं सदपुरुषों के दोषों को देखते हैं वे अपने कर्म से स्वयं ही नाश को प्राप्त हो जाते हैं। तत्पश्चात चंचला ने भी उस कष्टनाशक तथा पुण्य देने वाली संकटनाशक गणपति जी के व्रत को किया। भगवान गणेश जी की कृपा से उन दोनों में आपस में दोस्ती हो गई। जिस पर भगवान गणेश जी प्रसन्न होते हैं उस व्यक्ति के दुश्मन भी मित्र बन जाते हैं। सुशीला के संकटनाशक गणेश चतुर्थी का व्रत किए जाने के फलस्वरूप उसकी सौत चंचला का मन बदल गया। श्री गणेश जी कहते हैं, हे देवी, मैंने पूर्व काल का वृतांत बता दिया है। इस संसार में इससे सुंदर आपत्तियों को दूर करने वाला कोई अन्य व्रत नहीं है। श्री कृष्ण जी कहते हैं, हे धर्मराज, आप भी ढंग पूर्वक भगवान श्री गणेश जी का व्रत करें। इसके करने से आपके शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी। आपके सारे शत्रु आपके मित्र बन जाएंगे तथा अष्ट सिद्धियां व नवनिधियां आपकी सेवा में रहेंगी। कुछ समय के बाद ही आप अपना राज्य पुनः प्राप्त कर लेंगे। प्रेम पूर्वक बोले, भगवान श्री गणेश की जय हो, माता पार्वती की जय हो, भगवान भोले शंकर की जय हो, सभी ऋषियों की जय हो, सभी दृश्य ऋषियों की जय हो, सभी अदृश्य ऋषियों की जय हो।
भगवान श्री गणेश की जय हो। ओम गण गणपते नमः। आइए सुनते हैं भगवान श्री गणेश की गणेश चालीसा। जय गणपति सद्गुण सदन, कवि बर बदन कृपालु, विघ्न हरन मंगल करण, जय जय गिरिजालाल। जय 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 गणपति गणराजू, मंगल भरण करण शुभ काजू। जय गज बदन सदन सुखदाता, विश्व विनायक बुद्धि विधाता, वक्रतुंड शुचि सुंड सुहावन, तिलक त्रिपुंड भाल मन भावन, राजित मणि मुक्तन उर्माला, स्वर्ण मुकुट शिर नयन विशाला, पुस्तक पाणि कुठार त्रिशूलम, मोदक भोग सुगंधित फूलम, सुंदर पीतांबर तन साजित, चरण पादुका मुनि मन राजित, धन शिव सुवन षडानन माता, गौरी ललन विश्वविख्याता, रिधि सिद्धि तव चमर सुधारे, मूसक वाहन सोहत द्वारे, कहो जन्म शुभ कथा तुम्हारी, अति सुचि पावन मंगलकारी। एक समय गिरि राजकुमारी, पुत्र हेतु तब कीन्यो भारी, भयो यज्ञ जब पूर्ण अनुपा, तब पहुँचे तुम धर द्विज रूपा। अतिथि जान के गौरी सुखारी, बहुविधि सेवा करो तुम्हारी। अति प्रसन्न है तुम वर दीन्हा, मातु पुत्र हित जो तप कीन्हा। मिले पुत्र तुम बुद्धि विशाला, बिना गर्भ धारण यही काला। गणनायक गुण ज्ञान निधाना, पूजित प्रथम रूप भगवाना। अस कही अंतर ध्यान रूप है, पलना पर बालक स्वरूप है। बनिस सुरुदन जवही तुम ठाना, लखी मुख सुख नहीं गौरी समाना। सकल मगन सुख मंगल गावही, नव ते सुरन सुमन बरसावही। शंभु उमा बहुदान लुटावही, सुर मुनि जन सुत देखन आवही। लखी अति आनंद मंगल साजा, देखन भी आए शनि राजा। निज अवगुण गुणी शनि मन माही, बालक देखन चाहत नाही। गिरिजा कछु मन भेद बढ़ायो, उत्सो मोर न शनि तुम भायो। कहन लगे शनि मन सकुचाई, का करियो शिशु मोहि दिखाई। नहीं विश्वास उमा उर भयहूँ, शनि सो बालक देखन कहूँ। पड़ते ही शनि द्रग कोण प्रकाशा, बालक सिर उड़ गयो आकाशा। गिरजा गिरी विकल है धरणी, सो दुख दशा गयो नहीं बरणी। हाहाकार मचियो कैलासा, सन कीने लख सुत को नासा। तुरत गरुड़ चढ़ी विष्णु सिधाए, काट चक्र सो गज सिर लाए। बालक के धर ऊपर धार्यो, प्राण मंत्र पढ़ी शंकर डार्यो। नाम गणेश शंभु तव कीने, प्रथम पूज्य विधि।
निधि बर दीने। बुद्धि परीक्षा जब शिव कीन्हा, पृथ्वी कर प्रदक्षिणा लीन्हा। चले षडानन भरम भुलाई, रचि बैठ तुम बुद्धि उपाई। चरण मात पित के धर लीन्हे, तिनके साथ प्रतिक्षण कीन्हे। धनी गणेश कहि शिव ही हर से, नभ ते सुरन सुमन बहु बरसे। तुमरी महिमा बुद्धि बढ़ाई, शेष सहस मुख सके न गाई। मैं मतहीन मलिन दुखारी, करहु कौन विधि विनय तुम्हारी। भजत राम सुंदर प्रभु दासा, जग प्रयाग ककरा दुर्वासा। अब प्रभु दया दीन पर कीजै, अपनी शक्ति भक्ति कुछ दीजै। दोहा श्री गणेश यह चालीसा, पाठ करें धर ध्यान। नित नव मंगल ग्रह बसे, लहे जगत सन्मान। संबंध अपने सहस्त्र दस, ऋषि पंचमी दिनेश। पूर्ण चालीसा भयो मंगल मूर्ति गणेश। भगवान श्री गणेश जी की आरती। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेव। एक दंत दयावंत चार भुजाधारी, मस्तक पर सिंदूर सोहे मूस की सवारी। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। अंधन को आंख देत कोड़िन को काया, बाझन को पुत्र देत निर्धन को माया। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। हार चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा, लड्डुन का भोग लगे संत करें सेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। दीनन की लाज रखो शंभु सुतवारी, कामना को पूरा करो जग बलि हारी। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। भगवान श्री गणेश की जय हो, माता पार्वती की जय हो, भगवान भोले शंकर की जय हो, सभी दिव्य ऋषियों की जय हो, सभी दृश्य ऋषियों की जय हो, सभी अदृश्य ऋषियों की जय हो, सभी देवी देवताओं की जय हो, जय हो, जय हो। आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ वैशाख मास कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली संकष्टी गणेश चतुर्थी व्रत के बारे में। यह चतुर्थी व्रत कब धारण किया जाएगा? जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं, भगवान गणेश जी को चतुर्थी तिथि जो है वह समर्पित है। चतुर्थी तिथि पर भगवान गणेश की पूजा की जाती है।
महीने में दो बार चतुर्थी तिथि पड़ती है और चतुर्थी तिथि पर भगवान गणेश की पूजा का विधान है। शुक्ल पक्ष में चतुर्थी तिथि पर वैनायकी चतुर्थी व्रत धारण किया जाता है और कृष्ण पक्ष में संकष्टी चतुर्थी व्रत धारण किया जाता है। जो कोई भी भगवान श्री गणेश की पूजा करता है, भगवान श्री गणेश उसके सारे दुख को हर लेते हैं। आइए जानते हैं संकष्टी चतुर्थी व्रत कब है। 27 अप्रैल 2024 को चतुर्थी तिथि है। इसी दिन संकष्टी चतुर्थी व्रत रखा जाएगा। चंद्रोदय रहेगा नौ बजकर के तिरपन मिनट रात्रि। चतुर्थी तिथि आरंभ होगा 27 अप्रैल 2024 को दिन शनिवार प्रातः आठ बजकर के बीस मिनट से। चतुर्थी तिथि पर भगवान गणेश की पूजा की जाती है। साथ में चतुर्थी तिथि के समय ही चंद्रमा को अर्घ दिया जाता है और उसके बाद में व्रत का पारणा का विधान है। इसलिए चतुर्थी तिथि रहेगा दिन शनिवार को, व्रत भी धारण किया जाएगा दिन शनिवार को 27 अप्रैल 2024। चतुर्थी तिथि का समापन होगा 28 अप्रैल 2024 प्रातः काल आठ बजकर के चौबीस मिनट पर दिन रविवार को। आइए जानते हैं भगवान गणेश की पूजा का विधान। गजाननम भूतगणादि सेवितम कपित्थ जम्बू फल चारु भक्षणम उमासुतम शोक विनाशकारकम नमामि विघ्नेश्वर पाद पंकजम। विघ्नेश्वराय वरदाय सुरप्रियाय लंबोदराय सकलाय जगत द्वितीया नागानाय श्रुति यज्ञ विभूषिताय गौरी सुताय गणनाय नमो नमस्ते। भगवान गणेश के मंत्र हैं, इसका जाप पूजा करते समय अवश्य ही करना चाहिए। वह मंत्र है ओम गण गणपते नमः, ओम श्री गणेशाय नमः। आइए जानते हैं पूजा का विधान। भगवान श्री गणेश को हरी दुर्वा, सफेद दुर्वा, मंगरैया का फूल, शमी, अपामार्ग, देवदारू, केवड़ा के फूल पत्ती, शमी, बैर की पत्ती, मालती के फूल पत्ती, दुर्वा, ये सब बहुत ही प्रिय हैं। पूजा करते समय इनमें से जो भी वस्तु आपको प्राप्त हो जाए उसे अवश्य ही चढ़ाएं। नैवेद्य लगाएं भगवान गणेश को। मोदक या बेसन के लड्डू, धान का लावा भी कुछ जगहों पर चढ़ाए जाते हैं। भगवान गणेश की जो पूजा की जाती है वह जप जो किया जाता है वह रुद्राक्ष के माले पर जप किया जाता है। भगवान गणेश का जो दिन है वह दिन है बुधवार। बुधवार के दिन भगवान गणेश की पूजा की जाती है और तिथि है चतुर्थी। भगवान गणेश को तुलसी पत्र नहीं चढ़ाया जाता है। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि भगवान गणेश के ऊपर तुलसी पत्र न चढ़ाएं। इस प्रकार से भगवान गणेश की पूजा करके सारा दिन का उपवास करके रात्रि के समय चंद्रमा को अर्घ देकर व्रत का पारणा करने का विधान है। आशा करती हूँ कि आप लोगों को यह जानकारी अच्छी लगी होगी। आप लोगों को यह जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।